साल था 80-90 का दशक जब जापान उन दिनों अपने प्रक्ति पर था, एक तरफ जापान के कुछ भाग अभी अभी वर्डवार से उभें ही थे, कि वहां के कई हिस्सों से कुछ अजीब खबरे आने लगी, खबरे ऐसी जो लोगों को डरा देती और उनमें एक लड़की का जि कोटे बच्चों को मार देती और उसका नाम था हाना को सान, इसका खौफ जापान के बच्चों में इतना था, कि वो टॉयलेट जाने से भी डरते थे, उन दिनों हाना को सान से मरने की खबर पूरी जापान में फैल रहा था, जब भी कोई टॉयलेट में जाता, तो ये हाना को सान उसको टॉयलेट के अंदर ही बुरी तरह से मार देती ये कहानी शुरू होती है तब जब तब हाना को सैन अपने स्कूल में पढ़ती थी तब बहुत से बच्चे उससे चिढ़ाते थे क्योंकि वो एक गरीब परिवार से थी और उसके पास पहनने के लिए कोई अच्छ हद हो गई जब हाना को सान टॉयलेट गई थी और कुछ शरारती बच्चों ने उसको टॉयलेट के अंदर ही बंद कर दिया फिर वो चलाती रही चीखती रही कि कोई उसको अंदर से निकाले पर कोई शायद उसकी आवास सुन न पाया और जब स्कूल को सुबह में खोला ग कहा जाता कि जापान में आज भी अगर कोई हाना को सान की आक्मा को बुलाना चाहे तो वो टॉयलेट के डोर पर जाकर तीन बार नोक कर ये बोले कि हाना को सान क्या तुम अंदर हो और अगर अंदर से आवाज आए यस तो समझ लो कि वो वही है और बस बाहर निकलने ही वा कर ली हैं